नमस्का स्वाथ आप सभी का वैधर अपडेट के अंदर मैं हम आपके साथ एक रेश राड़ी और जल्दी से नज़र डालेते हैं आज के मौसम के हाल पर तो दिल्ली NCR समेट समूचे उत्तर भारत में सुभा और शाम को हलकी ठिटूरन वाली ठंड शुरू होने में अभी समय हैं बावजूद इसके नियूंतम तापमान 10 डिगरी पर पहुँझ गया है वही भारती मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में मौसम में फिर बदलाव देखने को मिलेगा जिस से नियूंतम और अधिक्तम तापमान दोनों में इजाफा होगा मौसम विभाग के पुर्वानुमान के अनुसार ही मंगलवार को सुबा से ही आसमान साफ है सुबा के समय कोरा रहा लेकिन धूप निकलने के साथ ही ये चटने लगा है इस दोरान यानी मंगलवार को अधिकतम ताफमान 26 और नियूंतम ताफमान 10 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है उधर स्काइमेट वैधर की उपाद्यक्ष ने बताया है कि अभी दो दिन ताफमान में गिरावट का दौर जारी रहेगा लेकिन बुदवार से आंशिक रूप से बादल चाने लगेंगे जिसकी वज़ा से अगले कई दिन तक अधिकतम ताफमान 26 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम ताफमान बढ़कर 13 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा कुल मिलाकर दिल्ली NCR में नवंबर महीने में शीत लहर चलने के बेहत कम आसार है महीं बात करें अगर सोमवार की तो सोमवार को अधिकतम तापमान समाने से 2 डिगरी कम 26.4 डिगरी सेलसियस जब कि नियुतम तापमान समाने से 3 डिगरी कम 10.4 डिगरी सेलसियस दर्च किया गया था हवा में नमीक अस्तर 49-93 प्रतिशत रहा था बता दे कि अगले कुछ दिनों में सुबा के साथ साथ दिन के तापमान में भी बदलावाएगा जिसकी वज़ा से लोगों को दिन में धूप में अच्छी लगने लगीगी इस दोरान सुबा कोरा जरूर वाहन चालकों को मामूली रूप से परेशान कर सकता है बता दे कि दिल्ली NCR में पिछले सब्ता 12 नवंबर को एक बार फिर बादल देखने को मिले थे वहीं इसके बाद तापमान में गिरावर का सिलसला शुरू हो गया जो अब भी जारी है 14 नवंबर को अधिकतम तापमान महज 26 डिगरी और नियूंतम तापमान महज 10 डिगरी के आसपास चला गया था तो यह था आज के मौसम का हाल जैसे कि अब आपको बताया कि दिल्ली में सुबा के समय तो कोरा चाया रहेगा वान चालकों को थोड़े धूंद का सामना करना पड़ सकता है और हम ही हम हवा में देख रहे हैं कि जो पॉलूशन है ज्यादा देखने को मिला प्रफशन है झालकों को चाहरा देखना गलको हम एंस घर लुलूशन है में तो प्लात है इनले के भी आलकों